दोस्तों, अगर आप भी ऋषभ पंत को एक बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, हाल ही में भारतीय टीम के कप्तान विराट कोहली ने टी ट्वेंटी क्रिकेट से टीम की कप्तानी छोड़ने का फैसला किया है, जिसको लेकर अब कप्तान को लेकर काफी सवाल खड़े हो चुके हैं कि भारतीय टीम को टी ट्वेंटी में कप्तानी की जिम्मेदारी कौन से खिलाड़ी संभाल लेगा। तो चलिए इस वीडियो में हम आपको ऐसे खिलाड़ियों के बारे में बताने जा रहे हैं जो कप्तानी के लिए अपनी दावेदारी भी पेश कर चुका है। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, विराट कोहली की जगह टीम का कप्तान किस खिलाड़ी को बनाना चाहिए? नीचे comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। आपको बता दें, हाल ही में भारतीय कप्तान विराट कोहली ने टी ट्वेंटी की कप्तानी छोड़ दी है, जिसको लेकर अब टीम की कप्तानी को लेकर काफी ज्यादा विचार विमर्श हो रहा है। लोगों का मानना है कि Rohit sharma इस जिम्मेदारी के लिए पूरी तरह से परफेक्ट हैं, लेकिन Rohit sharma के बजाय सिलेक्टर्स का ध्यान तो एक ऐसे खिलाड़ी की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है जिसके बारे में जानकर शायद आपके भी पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। दरअसल आपको बता दें, वो नाम कोई और नहीं बल्कि ऋषभ पंत का है, क्योंकि बतौर कप्तान ऋषभ पंत का प्रदर्शन बेहद ही शानदार रहा। उन्होंने दिल्ली कैपिटल्स की कप्तानी करके शुरुआत में ही अपनी काबिलियत से ये दिखा दिया था दिल्ली कैपिटल्स की टीम को खिताब जिताने की ऋषभ पंत काबिलियत रखते हैं, और इसीलिए शायद बचे हुए मुकाबलों में भी shreyas iyer की जगह दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने ऋषभ पंत को ही कप्तानी सौंपने का फैसला किया है, क्योंकि पहले तो ऋषभ पंत को कप्तानी देने से कहीं ना कहीं टीम मैनेजमेंट में थोड़ी सी हिचकिचाहट देखने को मिल रही थी, क्योंकि ऋषभ पंत ने इससे पहले कभी भी कप्तानी नहीं की थी और वो एक युवा खिलाड़ी हैं। लेकिन बावजूद उसके उन्होंने जिस तरह से कप्तानी की जिम्मेदारी को निभाया, उससे इस बात का अंदाजा तो लगाया जा सकता है कि ऋषभ पंत आने वाले समय में भारतीय टीम के लिए भी अपनी कप्तानी की दावेदारी पेश कर चुके हैं, क्योंकि दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने पिछले साल आईपीएल में जहां से खुद को छोड़ा था, ऋषभ पंत ने उस जगह से टीम को बिल्कुल भी पीछे नहीं जाने दिया, बल्कि आगे की तरफ ही लेके गए हैं। अब इसको देखकर तो ऐसा ही लग रहा है कि Rohit sharma की जगह ऋषभ पंत को टी ट्वेंटी का कप्तान बनाया जा सकता है और उनका भविष्य अभी बाकी है। वे लंबे समय तक भारतीय टीम के लिए क्रिकेट खेल सकते हैं और कप्तानी की जिम्मेदारी को भी निभा सकते हैं। जिस तरह से उन्होंने दिल्ली कैपिटल्स के लिए कप्तानी करी, क्योंकि Rohit sharma चौंतीस वर्ष के हो चुके हैं और उनकी उम्र को देखते हुए तो ऐसा ही लग रहा है कि Rohit sharma दो तीन साल के अंदर क्रिकेट से संन्यास दे देंगे। इसलिए बीसीसीआई के अधिकारियों का रुझान Rohit sharma की तरफ ना जाकर ऋषभ पंत और केएल राहुल की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। वैसे आपको बता दें, ऋषभ पंत की मांग ज्यादा है। सोशल मीडिया पर भी लोगों का कहना तो यही है कि Rohit sharma के बजाय ऋषभ पंत को भारतीय टीम का कप्तान बनाना चाहिए। वैसे दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है, भारतीय टीम का कप्तान किस खिलाड़ी को बनाना चाहिए, Rohit sharma, ऋषभ पंत या फिर केएल राहुल? इस बात का जवाब हमें नीचे comment सेक्शन में comment करके जरूर बताएं और इस तरह की खबरों के लिए हमारे चैनल को जरूर Subscribe कर दें। धन्यवाद।